हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी। आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर आपका पीरियड नहीं आता है तो आपको क्या करना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि आपका जो पीरियड है, जो एक्सपेक्टेड डेट होती है आपके पीरियड की, उस पर नहीं आता है, पीरियड मिस हो जाता है, कुछ दिन ऊपर हो जाते हैं। जबकि कई पेशेंट्स कहते हैं कि हमारे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ, कभी भी हमारा पीरियड ऊपर नहीं हुआ, हमेशा टाइम से आता था और अब मिस हो गया है, इसका क्या कारण हो सकता है। तो सबसे पहली चीज़, अगर आप किसी भी गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाएंगे ये कंप्लेंट लेके, तो पहला काम जो वो कराएंगी आपसे वो है आपका यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट, यानी कि सबसे पहले आपका प्रेगनेंसी टेस्ट ही इसमें कराया जाएगा। क्योंकि जो सबसे मेन चीज़ जो रूल आउट करनी होती है अगर आपका पीरियड मिस हो जाता है कभी, वो ये है कि कहीं आप प्रेग्नेंट तो नहीं हो गई हैं। क्योंकि जिन लोगों को प्रेगनेंसी नहीं चाहिए होती है और अगर उनका पीरियड मिस हो जाता है और वो सेक्सुअली एक्टिव हैं, पॉसिबिलिटी है उनके प्रेग्नेंट होने की, तो बिल्कुल पहली चीज़ यही रूल आउट करनी चाहिए कि वो प्रेग्नेंट है कि नहीं। तो अगर आपके साथ ऐसा केस है कि आप सेक्सुअली एक्टिव हैं या चांसेस हैं कि आप प्रेग्नेंट भी हो सकती हैं, आ, तो उस कंडीशन में अगर आपका पीरियड मिस हो जाता है तो सबसे पहली चीज़ जो आपको रूल आउट करनी है वो ये है कि आपकी प्रेगनेंसी तो नहीं है। अगर आप सेक्सुअली एक्टिव नहीं है और फिर भी आपका पीरियड मिस हो गया है किसी वजह से, तो उसके बारे में भी मैं आपको आगे चल के इसी वीडियो में बताने वाली हूँ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उन महिलाओं की जो कि सेक्सुअली एक्टिव है और उनके प्रेगनेंसी के चांसेस हो सकते हैं। तो देखिए, अगर आपका पीरियड मिस हो जाता है, एक दो दिन आप वेट कर सकते हैं, एक हफ्ते तक वेट कीजिए। एक हफ्ते तक भी अगर आपका पीरियड नहीं आता है तो सबसे पहले आप यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट कीजिए। हर मेडिकल स्टोर पे आपको प्रेगा न्यूज़ प्रेगनेंसी टेस्ट किट मिल जाती है। प्रेगा न्यूज़ के अलावा और भी कई सारे ब्रांड्स हैं जिनके जो प्रेगनेंसी टेस्ट किट्स हैं वो मिलती हैं। तो ये ज़्यादा महंगी नहीं होती हैं, तीस चालीस पचास रुपये तक की आ जाती हैं। आप इसको घर पे लाके आसानी से टेस्ट करके ये पता कर सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं कि नहीं। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको रूल आउट करनी है वो यही है कि आप प्रेगनेंसी तो कहीं नहीं हो गई। अब अगर प्रेगनेंसी हो गई तो आपको क्या करना है, अगर आप इतनी जल्दी डिटेक्ट कर लेते हैं अपनी प्रेगनेंसी तो आपका जो लास्ट पीरियड आया था, लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड जो आपका था, उसकी जो फर्स्ट डेट थी जिस दिन आपकी ब्लीडिंग स्टार्ट हुई थी, वहाँ से आप काउंट कीजिए। अगर अभी तक खाली 49 डेज ही हुए हैं तो आप आसानी से मेडिकल अबॉर्शन करा सकते हैं, यानी कि दवाइयों द्वारा जो अबॉर्शन होता है वो करा सकते हैं। इसमें मिफेप्रिस्टोन की गोली होती है और मिसोप्रोस्ट की चार गोलियां होती हैं, पांच गोलियों का एक पत्ता आता है। कई सारे ब्रांड्स हैं, एम टी पी किट है, मिफेजेस्ट किट है, अनवांटेड किट है। तो मैंने वो पाँच गोलियों की हेल्प से बिल्कुल घर पे ही दवाइयों के द्वारा अबॉर्शन किया जा सकता है। हालांकि मैं आपको वार्न कर दूं कि आप उसके इंस्ट्रक्शंस अच्छे से पढ़िएगा, प्लस किसी जो भी लेडी डॉक्टर आपके नज़दीकी हों उनसे पहले कंसल्ट कर लीजिएगा दवा लेने से पहले, और फिर आप इस दवा को ज़रूर ले सकते हैं और इससे अबॉर्शन हो जाता है। अगर आपको इससे देर हो जाती है, आप बहुत देर से पता कर पाते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं, तो उस कंडीशन में फिर आपको डीएनसी करानी पड़ेगी। आपको हॉस्पिटल में जाके एक माइनर सा सर्जिकल प्रोसीजर होता है जिसमें कि थोड़े इंस्ट्रूमेंट्स आपकी यूट्रस में डाल के आपकी यूट्रस को क्लीन किया जाता है, उसके अंदर जो भी प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन होता है उसको निकाल दिया जाता है। तो इस तरीके से वो प्रोसेस होता है। अब हम बात कर लेते हैं दूसरी सिचुएशन के बारे में, यानी कि या तो महिला सेक्सुअली एक्टिव है ही नहीं, यानी कि प्रेगनेंसी का कोई चांस ही नहीं है, फिर भी पीरियड रुक गया है, पीरियड नहीं आ रहा है, तो उस कंडीशन में क्या कर सकते हैं, या फिर महिला सेक्सुअली एक्टिव है लेकिन प्रेगनेंसी भी नहीं है, फिर भी पीरियड नहीं आ रहा है, तो इसका क्या कारण हो सकता है। तो इन दो कंडीशन में जनरली देखिए कई कारण हो सकते हैं। लड़कियां बिल्कुल घबरा जाती हैं अगर पीरियड नहीं आता है टाइम पे, इतना पैनिक करने की भी बात नहीं है। अगर प्रेगनेंसी का इश्यू नहीं है तो बिल्कुल टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि इसमें कई वजहों से पीरियड आपका डिले हो सकता है या थोड़ा ऊपर को चढ़ सकता है। ज़्यादातर महिलाएं, 80% महिलाएं अगर वो प्रेग्नेंट नहीं होंगी और पीरियड मिस होता है तो अगर हफ्ता 10 दिन वेट कर लेती है तो उसके अंदर अंदर पीरियड अपने आप ही आ जाता है। लेकिन इसी टाइम में लड़कियां इतनी परेशान हो जाती है, अरे हमारे साथ तो कभी ऐसा हुआ नहीं, पीरियड कभी डिले हुआ नहीं और अब पीरियड डिले हो गया है। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि बहुत छोटे-छोटे कारण भी ऐसे होते हैं जिनकी वजह से पीरियड आपका डिले हो सकता है। जैसे कि कई बार थोड़े इमोशनल कॉजेज होते हैं या स्ट्रेस किसी महीने आपके लाइफ में थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया या किसी बात के लिए आप अपसेट हो गए या मेंटल एक्सर्शन ज़्यादा लेना पड़ गया। क्योंकि देखिए ब्रेन में आपके एक स्ट्रक्चर होता है जिसका नाम है हाइपोथैलेमस। अल्टीमेटली हाइपोथैलेमस ही आपके सारे जो फीमेल हार्मोन्स हैं और आपकी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है, ओव्यूलेटरी साइकिल है, उसको रेगुलेट करता है। तो अगर आपका कोई भी इमोशनल फैक्टर होता है या मेंटल फैक्टर होता है, उसका असर आपके हाइपोथैलेमस की फंक्शनिंग पर भी पड़ता है और उसकी वजह से आपका पीरियड बिल्कुल डिले हो जाता है कभी-कभी। तो इमोशनल कॉजेज हो सकते हैं, मेंटल कॉजेज हो सकते हैं। इसके अलावा फिजिकल एक्सर्शन अगर आपने किसी महीने ज़्यादा ले लिया है, मान लीजिए आपको जिम की आदत नहीं थी, आपने अभी-अभी नया जिम स्टार्ट किया है, बहुत ज़्यादा वर्कआउट उसमें हो जाता है, तो उस कंडीशन में भी आपके पीरियड्स पे असर पड़ सकता है, बिल्कुल आपके पीरियड्स अपसेट हो सकते हैं और डिले भी हो सकते हैं। तो ये एक कारण होता है जिसकी वजह से कि पीरियड कई बार डिले हो जाते हैं, चाहे वो मेंटल एक्सर्शन हो चाहे वो फिजिकल एक्सर्शन हो। अब इसके अलावा कुछ और कॉजेज होते हैं जिनके लिए कि आपको थोड़ा सीरियसली सोचने की ज़रूरत होती है, और वो है हार्मोनल कॉजेज। अगर आपकी बॉडी में किसी तरीके का कोई हार्मोनल इम्बैलेंस है, कुछ पर्टिकुलर टाइप की बीमारियां आपके शरीर में डेवलप हो रही हैं, तब भी आपका पीरियड जो है वो डिले हो जाता है। अगर आपका पीरियड इतना ज़्यादा डिले हो रहा है, जैसे कि एक महीना पूरा डिले हो गया या 2-3 महीने में एक बार आने लग गया है पीरियड, तो एक बहुत ही कॉमन बीमारी है जिसका नाम है पीसीओडी या पीसीओएस, जो कि आजकल कई महिलाएं उससे सफ़र कर रही हैं, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़। इसमें अगर आप अल्ट्रासाउंड कराएंगे तो आपकी ओवरी की एक टिपिकल पिक्चर मिलती है, पीसीओडी की एक टिपिकल पिक्चर मिलती है जिसमें कि आपकी ओवरी में कई सारे छोटे-छोटे सिस्ट्स दिखाई देते हैं और वहाँ आपकी अल्ट्रासाउंड से डायग्नोसिस बन सकती है पीसीओएस की।
तो बिल्कुल अगर इस टाइप की कंडीशन है तो आप एक अल्ट्रासाउंड ज़रूर करवाएं, अपना पेल्विक अल्ट्रासाउंड करा के देखें। प्लस आप एक और जांच ज़रूर करवाएं, वो है आपका टीएसएच। टीएसएच यानी कि थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। कई बार जो पीरियड की इरेगुलरिटीज़ होती हैं वो थायराइड हार्मोन की डिसफंक्शनिंग की वजह से होती हैं। बहुत कॉमन, मैं आपको वो रीजंस बता रही हूँ जो सबसे कॉमन है इरेगुलर पीरियड्स के लिए। तो सबसे कॉमन यही है, एक पीसीओडी है, पीसीओएस है, दूसरा ये आपका थायराइड हार्मोन का इम्बैलेंस, चाहे वो हाइपोथायरॉयडिज्म हो चाहे वो हाइपरथायरॉयडिज्म हो, यानी कि चाहे थायराइड आपका ओवर एक्टिव हो गया है, ज़्यादा हार्मोन्स प्रोड्यूस कर रहा है या फिर कम हार्मोन्स प्रोड्यूस कर रहा है, तो वो चीज़ आपकी, आप टीएसएच अपना हार्मोन का लेवल चेक कराएंगी तो आपको ज़रूर एक इंडिकेशन मिलेगा कि किस वजह से आपके पीरियड्स डिले हो रहे हैं। इसके अलावा बिल्कुल आपके जो भी नज़दीकी गायनेकोलॉजिस्ट हैं आप उनसे कंसल्ट कीजिए। अगर इस तरीके एक बार अगर आपका पीरियड डिले होता है, यानी कि पहले कभी भी नहीं हुआ, आज ही इस बार ही इस महीने ही डिले हुआ है, तो पहले तो आप इसे थोड़ा वेट करिए, हफ्ता भर वेट कीजिए, दस दिन वेट करिए, आता है कि नहीं। अगर आप सेक्सुअली एक्टिव नहीं हैं तो, नहीं अदरवाइज तो आप सबसे पहले अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखिए, हफ्ता दस दिन आप वेट कर लीजिए, ज़्यादातर आ जाएगा और नेक्स्ट मंथ से आप देखेंगे कि सही टाइम पे ही अपना रेगुलर टाइम पे आ रहा है। लेकिन अगर आप दो तीन महीने से नोटिस कर रहे हैं कि आपका पीरियड बार बार ही डिले होके आ रहा है, हर महीने में एक बार आने की बजाय दो महीने में एक बार या तीन महीने में एक बार आ रहा है, तो उस कंडीशन में ज़रूर आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। कई महिलाएं इसके लिए ज़्यादा कंसर्न नहीं होती है, स्पेशली जिनको कि बेबी नहीं चाहिए। अगर आपकी फैमिली कंप्लीट है, ऑलरेडी आपके दो या तीन बेबीज़ हैं, आपको और नहीं चाहिए, तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। अगर आपको अदरवाइज़ कोई फिजिकल इलनेस नहीं है या कोई और प्रॉब्लम नहीं है तो बिल्कुल एक दो महीने आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। अगर कंटिन्यूसली प्रॉब्लम बनी हुई है और साथ में आपको और सिम्टम्स भी आ रहे हैं, जैसे कि थायराइड अगर आपका अफेक्टेड होगा तो आपको और जैसे कि आपको बॉडी वेट बढ़ने लग जाता है हाइपोथायरॉयडिज्म में, और थोड़ा आपको डिप्रेशन के सिम्टम्स आने लग जाते हैं, इस तरीके के कई सिम्टम्स साथ में एसोसिएटेड होते हैं, इरिटेबिलिटी बढ़ जाती है, तो उस कंडीशन में बिल्कुल आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। पीसीओडी अगर है आपके साथ, उसमें भी जनरली आपका वज़न बढ़ने लग जाता है साथ में, आ, क्योंकि पीसीओडी के साथ जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है, मेल हार्मोन होता है, वो महिला की बॉडी में बढ़ने लग जाता है, तो उसकी वजह से फेस पे बाल आने लग जाते हैं या जैसे मेल फीचर्स जो होते हैं आ, उस टाइप के फीचर्स डेवलप होने लग जाते हैं, हेयर्स बॉडी में ज़्यादा आने लग जाते हैं। तो अगर ये सब कंडीशन आपके साथ है तो बिल्कुल आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है और आपको किसी ना किसी गायनेकोलॉजिस्ट से मिलके इसका ट्रीटमेंट लेना चाहिए। तो अगर आपके पीरियड्स डिले होते हैं या मिस होते हैं और आप सेक्सुअली एक्टिव हैं तो सबसे पहले आप प्रेगनेंसी अपनी रूल आउट कीजिए। प्रेगनेंसी नहीं है तो आ, वेट करके देखिए, थोड़ा एक दो महीने वेट करके देखिए, तीन महीने का ट्रेंड देखिए। अगर तीन महीने तक भी लगातार आपके पीरियड्स इरेगुलर आ रहे हैं या बहुत डिले होके आ रहे हैं तो आप ज़रूर किसी गायनेकोलॉजिस्ट से कंसल्ट कीजिए, या फिर अगर आपको कोई प्रॉब्लमेटिक सिम्टम है जो बॉदर कर रहा है तो आप ज़रूर अपने गायनेकोलॉजिस्ट से कंसल्ट कीजिए। अगर प्रेगनेंसी का कोई चांस नहीं है, आप सेक्सुअली एक्टिव नहीं है बिल्कुल भी, तो उस कंडीशन में भी आप थोड़ा एक एक आध पीरियड अपसेट हो जाए तो उससे आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर लगातार दो तीन महीने तक ही ऐसा रिपीट होता है, बार बार ही पीरियड्स डिले होने लग गए हैं और साथ ही आपको और भी कुछ प्रॉब्लम हो रही है साथ में एसोसिएटेड, तो बिल्कुल आपको गायनेकोलॉजिस्ट से ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत वहाँ पे है। तो होपफुली आज का ये वीडियो आपको कुछ यूजफुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ वो जो नोटिफिकेशन बेल है ऑल के ऑप्शन के साथ उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरे आने वाले प्रेगनेंसी से रिलेटेड यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम से मिलते रहें और आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो मैं इंस्टाग्राम पर भी हूँ, मेरे आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं इंस्टा पे। हालांकि वहाँ पे मैं मेडिकल फील्ड से रिलेटेड चीज़ें नहीं डालती हूँ, जनरली अपनी पिक्स और फैमिली की पिक्स ही डालती हूँ, लेकिन फिर भी अगर आप फॉलो करना चाहें इंस्टा पे तो ज़रूर कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।